होगा जिसमें एक प्रेग्नेंट वुमेन की हमें obstetric examination करनी है, तो हम उसके steps रिवाइज करेंगे और ज़रा थोड़ा सा डेमोन्स्ट्रेट करेंगे। तो इसमें सबसे पहला कौन सा होता है, एक वुमेन आई है प्रेग्नेंट, उसके examination abdominal examination करनी है। सबसे पहले हम अपना इंट्रोडक्शन देते हैं, फिर हम उससे कंसेंट लेते हैं। कंसेंट लेने के बाद हम प्रेपरेशन करते हैं। प्रेपरेशन में सबसे पहले क्या होता है, हम उससे कहेंगे कि आपका ब्लैडर एम्प्टी है, मतलब कि आपको वॉशरूम तो नहीं जाना फील हो रहा हो, तो उसका ब्लैडर एम्प्टी करवाना है ताकि एग्जामिनेशन सही से कर सकें। अगर वो खुद चल सकती है तो खुद कराए, वरना फोलिस कैथीटर से उसका ब्लैडर एम्प्टी करना है, पहले प्री रिक्विजिट है। फिर दूसरा, हमने उसको ड्रेप्स से कवर करना है। ये अगर फीमेल लेटी हुई है तो उसको एब्डोमन को भी एक ड्रेप देनी है और उसके पेल्विक एरिया को भी एक ड्रेप देनी है, ठीक है। दो ड्रेप से कवर करना है, पहले ड्रेप से कवर करना है, फिर उसको हमने अनकवर करना है, जितने एरिया को हमने एग्जामिन करना है, और अनकवर एरिया कितना होना चाहिए फिर, मतलब कि उतना ड्रेप्स हमने ऊपर से भी उठा देना है और नीचे से जितना हमने एरिया कवर करना है, अनकवर करना है, देखना है, उतना फिर हम पहले ड्रेपिंग से कवर करेंगे, फिर उस ड्रेप के साथ साथ उस कमीज़ को थोड़ा सा ऊपर और नीचे करेंगे जितना हमने हिस्सा देखना है। कितना देखना हमने, ज़ीफी स्टर्नम से लेकर प्यूबिक सिम्फिसिस तक। अपने हैंड्स वार्म होने चाहिए हमारे। पेशेंट की पोजीशन कैसी होनी चाहिए, फीमेल को हमने लिटाना है सुपाइन, उसने सुपाइन होना है किस तरह, उसका ना हेड फिफ्टीन डिग्री एलिवेटेड होना चाहिए, फिफ्टीन डिग्री, उसके लिए तकिया रख दो। सीधी लेटी है, उसके थोड़े से नीज उठे होने चाहिए ताकि वो एब्डोमेन पे स्ट्रेच ना हो और रिलैक्स्ड एब्डोमेन हो वॉल। हमारे पास मेजरिंग टेप इसके लिए ज़रूरी है इस एग्जामिनेशन में, और फीटोस्कोप, ठीक है, ये सारी चीज़ें थी। अब हम पहले करेंगे इंस्पेक्शन। इंस्पेक्शन में हम चेक करेंगे क्या, एक तो एब्डोमेन का कॉन्टोर डिस्टेंडेड होगा अगर वो प्रेग्नेंट है। दूसरा कोई स्कार, जैसे सी सेक्शन का स्कार हमें मिल सकता है सुप्राप्यूबिक, या हमें लेप्रोस्कोपी उसने करवाई हो कोई, तो जिसकी वजह से लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी कराई हो, तो हमें लैप लेप्रोस्कोपी के जो पोर्ट होते हैं उनका स्कार मिल सकता है, किसी भी सर्जरी का स्कार मिल सकता है। हमें कोई एबनॉर्मल स्ट्राया मिल सकते हैं। स्ट्राया क्या होते हैं, मार्क्स होते हैं, या तो स्ट्राया ग्रेविडेरम मिलेंगे जो कि प्रेगनेंसी के स्ट्रेच मार्क्स हैं, या फिर स्ट्राया एल्बिकेंस मिलेंगे जो कि ओबेस लोगों के, जो कि ओबेस लोगों में वाइट मार्क्स होते हैं, वो स्ट्राया मिल सकते हैं एब्डोमिनल। हमें लीनिया नाइग्रा मिल सकता है, वो एक ब्राउन लाइन होती है जो अम्बिलिकस से लेकर प्यूबिक सिम्फिसिस तक ब्राउन पिगमेंटेशन की एक लाइन होती है ब्राउन कलर की, जो प्रेग्नेंट औरतों में बनती है, लीनिया नाइग्रा मिल सकता है।
हमें वैसे कोई स्कार मिल सकता है, कोई अबनॉर्मल वेन्स मिल सकती हैं, कोई अबनॉर्मल पिगमेंटेशन। अम्बिलिकस की हम पोजीशन देखेंगे, अम्बिलिकस की शेप देखेंगे, ट्रांसवर्स, स्ट्रेट लाइक, क्रिसेंट शेप, क्या शेप है, इन्वर्टेड है, इवर्टेड है, क्या है। अब्डोमिनल इंस्पेक्शन हो गई। अब है पाल्पेशन, अब टच करना है। पाल्पेशन करने से पहले हमें सुपरफिशियली पाल्पेट करके टेंडरनेस देख लेनी होती है। उसमें हम पेशेंट के फेशियल फीचर्स देखते हैं, उसके आवाज़ सुनते हैं, पहले से पूछते हैं कोई दर्द तो नहीं है, फिर सुपरफिशियली हल्का हल्का पाल्पेट करते हैं। और वह पेशेंट के अगर फेशियल फीचर्स ख़राब हो जाएं, यानी उसे हमें नज़र आएगा उसे दर्द हो रहा है या वो पेन के लिए, पेन के जवाब में आवाज़ निकाले, उसे हमें पता चल जाएगा कि टेंडर है। नॉन टेंडर है, फिर हम स्टार्ट करेंगे अपने पाल्पेशन। पाल्पेशन में सबसे पहला होता है हम फंडल हाइट लेते हैं। फंडल हाइट हम कैसे लेते हैं, अब वो भी हम साथ लेते जाते हैं कि हम एक बेबी बनाते हैं, ये एब्डोमेन है, इसमें हमने एक बेबी बनाया, ये बेबी है, ये बैठा हुआ बेबी, ये उसका सारा वो है फंडस, ये यूट्रस का फंडस है, यूट्रस है जो ऊपर तक गई हुई है, यूट्रस में ये बेबी है। तो हम सबसे पहले फंडल हाइट लेते हैं। फंडल हाइट हम लेते हैं कि हम हम उसके पेशेंट के राइट साइड पे खड़े हैं। राइट साइड पे हमारा जो लेफ्ट हैंड है ना, वो पेशेंट के एब्डोमेन से ऊपर से ऊपर से हम नीचे जा रहे हैं। ये पेशेंट का एब्डोमेन है जिसका ऊपर एरिया ये पेशेंट है, तो पेशेंट के एब्डोमेन से नीचे जाएंगे, हमारा अल्नर बॉर्डर जहाँ पे हमें फंडस मिल जाएगा, तो वहाँ से फिर हम प्यूबिक सिम्फिसिस जो नीचे बोन है उसके हम ऊपर वाले बॉर्डर से लेके फंडस तक हम अपनी मेजरिंग टेप से मेजर करेंगे। हम उसमें ये करेंगे कि जो हमारा मिली सेंटीमीटर वाला पार्ट है वो नीचे छुपा लेंगे और ऊपर वाले एरिया से करेंगे, इंच वाले से, ताकि बायस ना हो। इस तरह हम मेजरमेंट करेंगे फंडल हाइट की। फंडल हाइट की मेजरमेंट में हम कोई बेबी अगर 16 से 36 वीक्स की प्रेगनेंसी हो तो उसमें जो सेंटीमीटर होता है ना वो वीक बताता है। ये क्यों है? इस डायग्राम को देखें, ये प्यूबिक सिम्फिसिस है जिसका अपर बॉर्डर यहाँ ख़त्म हो रहा है, ये अम्बिलिकस है और ये ज़ीफिस्टर्नम है। अब ये सारे वीक्स हैं यूट्रस के, कि यूट्रस की ग्रोथ है कि किस वीक पे वो कहाँ होता है। जो ट्वेल्व वीक्स वाला यूट्रस होता है वो अभी प्यूबिक सिम्फिसिस से ऊपर निकला ही नहीं होता, इसलिए उसको तो हम वैसे ही उसकी फंडल हाइट नहीं निकाल सकते। जब वो सिक्सटीन वीक्स तक पहुंचता है तो वो अम्बिलिकस और ये प्यूबिक सिम्फिसिस के दरमियान पहुंचता है। तो यहाँ से हम शुरू कर सकते हैं बेहतर निकालना फंडल हाइट। जब वो ट्वेंटी वीक्स का होता है तो वो अम्बिलिकस के बहुत पास हो जाता है, फिर ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी टू पे वो अम्बिलिकस के ऊपर होता है, ट्वेंटी फोर पे वो अम्बिलिकस पे होता है, ट्वेंटी फोर पे अम्बिलिकस के ऊपर, यानी twenty, twenty two, twenty four, two, two, two. फिर वो थर्टी टू वीक्स पे वो यहाँ पहुँचता है, ये मेरे ख्याल से डायफ्राम है, तो डायफ्राम से भी अभी नीचे है। अभी ये थर्टी टू वीक्स पे, जैसे अब थर्टी सिक्स वीक्स पे अगला हमारा बोनी मार्क बनता है ज़ीफिस्टर्नम। इसलिए हम सिक्सटीन वीक से लेकर थर्टी सिक्स वीक्स तक का पता लगा सकते हैं कि अच्छा इतने सेंटीमीटर है तो इतने वीक्स है, उतना हमें सही बताता है। ये सिक्सटीन वीक्स का बताता है सही, twenty, twenty two, twenty four, thirty six, thirty two, ये सारे जो होते हैं ना सिक्सटीन से लेकर थर्टी सिक्स वीक्स के दरमियान कोई भी वीक हो उसमें जितने सेंटीमीटर मेजरमेंट होगी उतना वीक होगा। जैसे ये फिर थर्टी सिक्स से नीचे आता है, मतलब कि थर्टी सिक्स से आगे जाता है, जैसे फोर्टी वीक्स का है, तो फिर यूट्रस, तो फिर फंडस की हाइट डिक्रीज हो जाती है थर्टी सिक्स के बाद। क्यों हो जाती है फोर्टी वीक्स पे फंडस की हाइट डिक्रीज क्यों हो जाती है? इतनी हो जाती है कि थर्टी टू वीक्स के आसपास पहुंच जाती है। क्यों? यानी थर्टी एट वीक्स से नीचे चली जाती है, थर्टी टू वीक्स के आसपास पहुंच जाती है, फोर्टी वीक्स पे फंडस की हाइट डिक्रीज हो जाती है। क्यों? क्योंकि प्रेजेंटिंग पार्ट अब नीचे जा रहा है, डिलीवरी के आसपास दिन आ रहा है, इस वजह से अब सब कुछ नीचे जाके डिलीवर होना है, तो फिर वो हाइट डिक्रीज होने लग गई है। एक टर्म बेबी में फंडस की हाइट डिक्रीज होती है। सिक्सटीन से थर्टी सिक्स तक हमें सही वैल्यूज़ मिलती हैं, उसके बाद हमें सही वैल्यूज़ नहीं मिलती, फिर डिक्रीज भी हो सकती हैं। बाकी टॉल वुमेन और शॉर्ट वुमेन में ऑफकोर्स पुबिक सिम्फिसिस, अम्बिलिकस और ये ज़ीफिस्टर्नम की डिफरेंट डिफरेंट हाइट्स और वेरिएशन है, इसलिए वो थोड़ी वेरिएशन वीक्स में हो सकती है, लेकिन अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटीन से थर्टी सिक्स वीक्स में हमें सही कैलकुलेशन हो जाती है फंडल हाइट की। तो अब हमने फंडल हाइट कैलकुलेट कर ली। स्टेप टू हमारा क्या है, Leopold maneuver करेंगे। उससे हमें पता चल जाएगा कि कौन सी प्रेजेंटेशन है, कौन सा लाए है, कौन सा एटीट्यूड है फीटस का। लाए मतलब कि वर्टिकल या ट्रांसवर्स, प्रेजेंटेशन मतलब हेड नीचे है या फिर ब्रीच नीचे, प्रेजेंटिंग पार्ट कौन से है। एटीट्यूड से मुराद कि अगर हेड प्रेजेंटेशन है तो फ्लेक्स्ड है या एक्सटेंडेड। और ये कि हमें पता चल जाता है ये भी कि एमनियोटिक फ्लूइड का क्या वॉल्यूम है, अच्छा लीक्वर है यानी पॉलीहाइड्रोएमनियोस है, बहुत ही बहुत ज़्यादा है तो पॉलीहाइड्रोएमनियोस है, बहुत कम है ओलिगोहाइड्रोएमनियोस है, ये नॉर्मल है। अब पहला Leopold maneuver पहला है, उसे हम कहते हैं फंडल ग्रिप। इससे आपको पता चल गया कि हमने फंडस की ग्रिप पे, फंडल ग्रिप है, फंडस की ग्रिप करनी है। हमने ऊपर फंडस को अपनी फिंगर से ग्रिप करना है इस तरह कि हमने फील करने की कोशिश करनी है कि हमें कोई राउंड फर्म स्ट्रक्चर मिलता है तो वो हेड हुआ, अगर हमें कोई सॉफ्ट सा स्ट्रक्चर मिला तो वो हो सकता है वो ब्रीच बटक्स हों, अगर हमें कोई प्रोमिनेंसेस मिल रही हैं बोनी तो वो हो सकता है कि वो लिम्स हों, यानी बेबी ट्रांसवर्स लाई में होगा ना, तो हमें हो सकता है लिम्स भी मिले यहाँ पे। तो ये फंडस पे है ना, ये फंडस है यूट्रस की, इस पे जो हम अपने दोनों फिंगर, हाँ ये हैंड्स की फिंगर से करने की कोशिश कर रहे हैं पालपेट, ये हम ढूंढ रहे हैं कि ऊपर है क्या, यह है फंडल ग्रिप नंबर टू। फिर हम लेटरल पाल्पेशन करते हैं। लेटरल पाल्पेशन हम क्यों करते हैं, हम बैक ढूंढना चाहते हैं कहाँ पे। जैसे अगर बेबी वर्टिकल है तो हम लेटरल पाल्पेशन पे बैक ढूंढ पाएंगे ना, पहली बात। उसमें ये होता है कि ये अब ये हमारे पास एक यूट्रस है, ये यूट्रस बड़ी कर देती हूँ, ये यूट्रस है, हम हम राइट साइड पे ही खड़े हैं और वहीं से हम करेंगे। तो हम इस तरह करेंगे कि हम एक साइड पे हम अपने हाथ को स्टडी रखेंगे और दूसरे से पालपेट करेंगे, पहले घुमाएंगे, फील करने की कोशिश करेंगे क्या फील होता है। फिर हम एक साइड उससे और फिर हम एक साइड पे हाथ, हम राइट वाला हाथ फिर स्टडी रखेंगे और दूसरे मतलब उसे बेस बनाएंगे और फिर दूसरी साइड से ये हम फील करेंगे। जिस साइड पे हमें स्मूथ स्मूथ सरफेस मिले वो बैक होगी, जिस साइड पे हमें छोटी छोटी प्रोमिनेंसेस मिले वो लिम्स होंगी। इस तरह हमें लेटरल पल्पेशन से बैक मिल जाती है। फिर होता है पॉलिक ग्रिप। जी जो पॉलिक ग्रिप है इसे पेल्विक ग्रिप भी कहते हैं, पेल्विक ग्रिप टू। अब हमने नीचे जाके प्रेजेंटिंग पार्ट ढूंढना है। प्रेजेंटिंग पार्ट ही होता है जो कि बाहर निकलता है इनलेट पे। तो इनलेट पे क्या है, उसके लिए हम पूरे ही अपने हाथ से, राइट हैंड से नीचे ग्रास्प कर लेते हैं। नीचे यूट्रस वाले पार्ट को पूरा ऐसे ग्रास्प किया मैंने। अब मैं फील करने की कोशिश करूँ, ग्रास्प करने के बाद ग्रास्प कर लिया, पकड़ लिया नीचे से पूरे यूट्रस को, नीचे वाले हिस्से से, नीचे वाले एब्डोमेन वाले हिस्से में यूट्रस को पकड़ लिया। अब मैं फील करने की कोशिश करूँ कि हेड है तो फिर मैं उसे मूव करूँगी तो मूव करेगा लहदा से। फर्म है, अगर फर्म राउंड स्ट्रक्चर तो ऑफकोर्स हेड है, अगर वो कोई सॉफ्ट स्ट्रक्चर तो ब्रीच भी हो सकता है, जो सिमेट्रिकल फर्म स्ट्रक्चर हो, सिमेट्रिकल सॉफ्ट स्ट्रक्चर हो, वो ब्रीच यानी बटक्स हो सकते हैं। अगर मुझे प्रोमिनेंसेस पॉलिक ग्रिप में मिल रही हैं तो वो लिम्स हैं, यानी हो सकता है शोल्डर प्रेजेंटेशन हो, ब्रीच या फिर हेड प्रेजेंटेशन हो ही ना हो ही शोल्डर, या फिर इस तरह कोई लिम्ब प्रेजेंटेशन हो, नी प्रेजेंटेशन हो। फिर होता है एक और pelvic grip type one. Pelvic grip जो वन होती है ना, ये टू थी, ये पेल्विक ग्रिप वन। इसमें ना हम नीचे, हम अपने जो फिंगर्स है ना उनको नीचे प्यूब, हम यूट्रस से नीचे हम इसे प्यूबिस के अंदर इंसर्ट करने की कोशिश करते हैं दोनों फिंगर्स को। हम जब दोनों फिंगर्स को प्यूबिस के अंदर इंसर्ट करने की कोशिश करते हैं, हमें पता होना चाहिए बैक किधर है बेबी की। जैसे अब बेबी की बैक इस डायग्राम में इधर है, तो अब मैं अपनी फिंगर्स इंसर्ट कर रही हूँ। अगर मुझे रेजिस्टेंस इस तरफ मिले इंसर्ट करते हुए, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या होंगी, बेबी की आईब्रोज हैं, तो मैं ब्रो मिली, इसका एटीट्यूड क्या है, फ्लेक्स्ड हेड है। अगर मुझे इस, अगर मैंने यहाँ पे ऐसे किया और मुझे रेजिस्टेंस इस तरफ से मिली इस बेबी में जिसकी बैक इधर है, तो इसका मतलब बेबी का हेड एक्सटेंडेड है और मुझे उसका ऑक्सीपिट फील हो रहा है। ये बताता है हमारा फोर्थ वाला एटीट्यूड। अब हमने Leopold maneuver कर लिए, उसमें ये चार steps थी। अब हमारा लास्ट क्या है, ये था पाल्पेशन। पाल्पेशन में यही चीज़ें थी, हाइट मतलब tenderness, fundal height, Leopold manoeuvre. अब नंबर थ्री में क्या करते हैं, fetal auscultation, auscultation of fetal heart.
उसमें हमें जो बैक मिली ना, जहाँ पे हमने फीटस के बैक के ऊपर अपना फीटोस्कोप रखना है, पिनार्ड फीटोस्कोप का बड़ा वाला हिस्सा, और जो छोटे वाला है ना उसे अपने कान से लगा लेना है, उसे टच नहीं करना। मैंने मैंने मदर के ऊपर रखा और यहाँ अपना कान जोड़ लिया और कान से ही मैंने उसको यहाँ पे सपोर्ट रखना है, टच नहीं करना, मैंने उसके ऊपर हाथ से नहीं लगाना, पिनार्ड स्टेथोस्कोप को हाथ ही लगाना। फिर मैंने उसके बैक पे लगाए रखा है और फिर मैंने दूसरा हाथ से मैंने मदर की पल्स फील की है। क्यों? ताकि ये ना हो कि मुझे उसकी पल्स ही सुनाई दे रही हो, मतलब कि मदर की ही मुझे सर्कुलेशन सुनाई दे रही हो, मुझे फीटस का हार्ट सुनाई ना दे रहा हो, मदर की सर्कुलेशन सुनाई दे रही हो। इससे मैं डिफ्रेंशिएट कर पाऊंगी, अगर इससे डिफरेंट सुनाई दे इसका मतलब मुझे फीटल हार्ट सुनाई दे रहा है। और फिर मैं थर्टी सेकंड के लिए लूँगी और उसे टू से मल्टीप्लाई कर लूँगी। आप फिफ्टीन सेकंड के लेके उसे फोर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, वही उसी तरह हार्ट रेट मिल जाएगा पर मिनट, कितना फीटल हार्ट रेट है। बस इसमें परकशन नहीं होती, इंस्पेक्शन, पाल्पेशन और ऑस्कल्टेशन है। थैंक. उसके बाद हम वापस से ड्रेप से कवर कर देंगे, थैंक यू कहेंगे और हमारा पूरा हो जाएगा। फिर हम अपनी ये एग्जामिनेशन समराइज़ करके सुना देंगे।